अगर मैं आपसे पूछूं आप अपनी फिजिकल Gold यानी कि सोने को बैंकों में किस तरह से इन्वेस्ट करते हैं, तो 99% लोग मुझे यही कहेंगे कि मैं अपनी फिजिकल Gold को बैंकों की लॉकर में रखता हूं। और ये बात सही भी है। 99% ऑफ जो पॉपुलेशन है वो अपनी फिजिकल Gold को बैंकों की लॉकर में ही रखते हैं। यहाँ पर 1% कुछ ऐसे भी होते हैं जो Gold को एज ए मॉर्गेज देकर Gold लोन ले लेते हैं। तो इन दोनों ही सिचुएशन में काफ़ी कॉमन प्रैक्टिस है ये। तो इन दोनों ही सिचुएशन में क्या होगा, हमें बैंकों को कुछ चार्जेस पे करना पड़ता है। अगर हम लॉकर में अपनी Gold को रखते हैं तो लॉकर चार्ज हमें पे करना पड़ता है, और अगर हम Gold लोन ले लेंगे तो यहाँ पर भी हमें interest पे करना पड़ता है। और एक बात, लॉकर में हम जब भी अपनी Gold को रखेंगे तो वो DICGC के अंडर नहीं आ जाती है। मतलब जो इंश्योरेंस कवर है वो सिर्फ bank deposit 5 लाख तक ही आती है। लेकिन जो अगर लॉकर में कुछ हो जाए तो उस सिचुएशन में जो लॉकर की सिक्योरिटी है या फिर लॉकर की इंश्योरेंस वो DICGC cover नहीं करते हैं। इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो इन दोनों ही सिचुएशन में हमें interest पे करना पड़ेगा bank में। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा, Gold रिलेटेड प्रोडक्ट और बैंकों में खोले जाने वाले प्रोडक्ट के बारे में, जहां पर आपकी जो Gold है वो तो सुरक्षित रहेगी ही और साथ में bank आपको interest भी पे करेगा। ये जो प्रोडक्ट है जिसके बारे में मैं बातें कर रहा हूँ उसके बारे में शायद बहुत सारे लोगों को नहीं पता। इस प्रोडक्ट का नाम है Gold Monetisation Scheme. ये एक ऐसी स्कीम है जिस पर हमें Gold के अगेंस्ट में Fixed Deposit खोलने का अवसर मिलता है और वहाँ पर हमें interest rate भी मिल जाती है। कैसे, चलिए आज की वीडियो में मैं पूरी की पूरी जानकारी इसी प्रोडक्ट के बारे में आपको देने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं आखिर होती क्या है ये gold monetisation scheme. Gold monetisation scheme को बहुत सारे बैंकों में Gold FD भी कहा जाता है। अगर सिंपल शब्दों में इसे समझने की कोशिश करें तो Gold Monetisation Scheme एक ऐसी स्कीम है जहां हम अपनी idle gold को एज ए Fixed Deposit बैंकों में जमा कर देते हैं। Bank हमारी जो Gold है उसे यूटिलाइज करेगी, उसे एज ए Fixed Deposit, मतलब जैसे कि हम Gold लोन के समय क्या होता है, हमारी जो Gold है उसे लॉकर में रख दिया जाता है, लेकिन इस सिचुएशन में Gold को लेकिन bank utilise करेगी। जब भी ये Gold FD mature हो जाएगी तो उस समय हमें दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर हम चाहें तो Gold के बदले Gold ले सकते हैं और अगर हम चाहें तो Gold के बदले हम Gold की जो वैल्यू है उसे ले सकते हैं, प्लस जो interest है वो भी at the time of maturity ही हमें दे दिया जाएगा। तो ये ही अगर ब्रीफली समझे तो Gold Monetisation Scheme सिंपली इसे ही कहा जाता है। अब Gold Monetisation Scheme को अगर हम चाहें तो किसी भी bank में जाकर खोल सकते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में इसे खोला जाता है, पंजाब नेशनल बैंक में इसे खोला जाता है, पोस्ट ऑफिस में इसे खोला जाता है, बहुत सारे ऐसे bank है जहाँ पर इसे खोला जाता है। तो बैंकों में नाम अलग अलग है लेकिन स्कीम Gold Monetisation Scheme के अंडर ही आ जाती है।
Gold Fixed Deposit जो होती है वो सिंगल या फिर जॉइंटली अगर हम खोल सकते हैं, और Gold Fixed Deposit को खोलने के लिए हमें भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है। एनआरआई व्यक्ति Gold Monetisation Scheme में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। Gold Monetisation Scheme के अंदर हम जितने भी Gold को एज ए डिपॉजिट जमा करेंगे वो आइडियल फॉर्म में होना चाहिए, मतलब रॉ फॉर्म में होना चाहिए। जैसे कि gold बार हो, gold coins हो, ज्वेलरी भी एक्सेप्ट हो जाती है, लेकिन इस सिचुएशन में उसी ज्वेलरी अमाउंट को ऐड किया जाएगा जहां पर मेटल्स या फिर अगर कोई पत्थर उत्थर है तो उसे इंक्लूड नहीं किया जाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, मतलब रॉ Gold को ही एज ए डिपॉजिट एक्सेप्ट किया जाता है। Gold Monetisation Scheme में हमें minimum 10 gram of gold invest करना ही है। 10 ग्राम के नीचे अगर हमारे पास Gold है तो उसे as a gold fix deposit हम इन्वेस्ट नहीं कर सकते। और इसकी जो भी टर्म है वो टर्म है एक साल से लेकर 15 साल तक, मतलब जो Fixed Deposit है वो मिनिमम एक साल के लिए खोली जाती है और जो मैक्सिमम tenure होती है वो होती है 15 सालों की। तो ये है basic information gold monetisation scheme की। अब चलिए जान लेते हैं आखिर Gold Monetisation Scheme में हमें अलग अलग tenure के लिए कितनी interest rate मिल जाती है। अगर interest rate की बातें करें तो Gold Fixed Deposit पर हमें तीन tenure के लिए interest rate मिल जाती है। पहली जो tenure है वो है शॉर्ट टर्म tenure, दूसरी है मिड टर्म टेन्योर्स और जो तीसरी है वो है long term tenures. Short term tenures के अंदर हमें यहाँ पर तीन टेन्योर्स मिल जाती है। जो पहली टेन्योर्स है वो है एक सालों की और यहाँ पर जो interest rate है वो है पॉइंट फाइव जीरो परसेंट। दूसरे tenure है एक से दो सालों के भीतर और यहाँ पर मिल जाती है point six zero percent interest rate. और जो तीसरी tenure है शॉर्ट टर्म के अंदर वो है दो से तीन सालों के अंदर और यहाँ पर मिल जाती है point seven five percent interest rate. ये है शॉर्ट टर्म टेन्योर्स। अब बातें कर लेते हैं मीडियम टर्म टेन्योर्स, और मीडियम टर्म टेन्योर्स है तीन से दस सालों के भीतर two point two five percent interest rate यहाँ पर मिल जाती है पर एनम। और अगर लॉन्ग टर्म tenure की बातें करें जो कि है पंद्रह सालों तक, यहाँ पर मिल जाती है two point five zero percent तक interest rate. ये है interest rate जो हमें Fixed Deposit पर मिल जाती है Gold Fixed Deposit पर। यहाँ पर जो interest rate की कैलकुलेशन होती है वो कुछ अलग तरह से होती है। अगर हम चाहें तो जो interest है उसे हम एनुअली interest को हम ले सकते हैं एज ए प्री पेमेंट या एज ए पे आउट, और अगर हम चाहें तो at the time of maturity जैसे कि Fixed Deposit पर होता है नॉर्मल Fixed Deposit पर, वहाँ पर हम ले सकते हैं, मतलब जो हमारी प्रिंसिपल अमाउंट है उसके साथ interest को एक साथ। तो यहाँ पर कैलकुलेशन भी अलग तरह से होता है। जो अगर हम इसे पे आउट के तौर पर लेना चाहें ईयरली तो जो interest interest rate की कैलकुलेशन होगी वो होगी सिंपल interest rate कैलकुलेशन, और अगर हम इसे at the time of maturity ही लेना चाहें तो इसे क्यूमुलेटिव तौर पर ही मतलब जो interest rate है उसे कैलकुलेट किया जाएगा। तो यहाँ पर जो interest rate है वो कुछ ज़्यादा हो जाती है क्योंकि क्यूमुलेटिव हमें पता ही है, यहाँ पर जो एनुअलाइज्ड यील्ड है वो ज़्यादा हो जाती है। इसके बारे में मैंने वीडियो बनाई रखी है तो आप देख लीजिएगा। तो इस तरह से अगर हम बातें करें तो Gold Monetisation Scheme एक ऐसी स्कीम है जहां पर हमें अपनी आइडियल Gold को रखकर हम Fixed Deposit के तौर पर इसे इन्वेस्ट कर सकते हैं और यहां पर एज ए Fixed Deposit के अगेंस्ट पे हमें interest rate भी मिल जाएगी और उस interest rate को अगर हम चाहें तो पे आउट के तौर पर ले भी सकते हैं, और अगर चाहे तो at the time of maturity एक साथ ले सकते हैं, और maturity के समय भी अगर हम चाहें तो Gold के बदले Gold ले सकते हैं या फिर Gold के बदले हम पैसे के भी ले सकते हैं। तो सिंपली यही है Gold Monetisation Scheme. इसके बारे में शायद आप में से बहुत सारे लोगों को नहीं पता था। बहुत सारे बैंक इसे अभी प्रमोट करने लगे हैं और मुझे लगता है जो नियर फ्यूचर है यहाँ पर आपको काफ़ी एड भी दिखाई देने वाली है Gold Monetisation Scheme के अगेंस्ट में। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा, और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.